नमस्कार दोस्त, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बना रहे हैं बेसन की नान खटाई कुकीज़ और ये हम बना रहे हैं नॉर्मल तवे पे। आप घर पे आसानी से बना सकते हो और देख सकते हो कि कितनी बढ़िया कुकीज़ तैयार होती है। बहुत ही सॉफ्ट और कुरकुरी कुकीज़। तो चलिए इन्हें शुरू करते हैं। और इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और कुकीज़ बनाने के लिए ये मैंने लिया है 80 ग्राम वनस्पति घी और ये रूम टेम्परेचर पे है। तो किसी बड़े बाउल में घी डाल दीजिए और इसको अच्छे से मेल्ट कीजिए। तो अभी आप देख सकते हो कि घी को मैं स्पून से मिक्स कर रही हूँ और इसे तब तक मिक्स करूँगी जब तक इसका जो रवा रवा है वो फ्लफ़ी नहीं हो जाता, एकदम वाइट। इसकी जो कंसिस्टेंसी आप देख रहे हो कि बिल्कुल वाइट होने लगी है। तो इसको लगभग आपको यही प्रोसेस आपके नान खटाई बिस्किट्स को एकदम से सॉफ्ट बनाएगी। इसको आपको पाँच से सात मिनट तक इसी तरह से फ्लफ़ी करना है। जब तक एकदम से ये स्मूथ चिकना नहीं हो जाता तब तक आपको इस स्पून के साथ से इसको इसी तरह से बीट करना है। तो अब आप देख सकते हो जो हमारी घी है वो एकदम से फ्लफ़ी हो गया है, एकदम वाइटनेस, एकदम फ्लफ़ी। तो इस तरह का टेक्सचर हमें घी का चाहिए। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे शुगर पाउडर। 80 ग्राम घी के अंदर मैंने 60 ग्राम शुगर पाउडर लिया है और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके सारा शुगर पाउडर इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्वांटिटी ध्यान में रखें और इसी क्वांटिटी से, इसी मेजरमेंट से आप बनाएंगे तो आपकी जो नान खटाई बिस्किट्स है बहुत ही बढ़िया बनेंगी। तवे पे भी आप बना सकते हो। अभी मैंने पाँच मिनट तक कंटिन्यूसली चलाते हुए अच्छे से मिक्स किया है और अब आप घी और शुगर का टेक्सचर देखिएगा कितनी बढ़िया, एकदम जैसे क्रीम होता है ना, इतनी टेक्सचर हो गया एकदम से। तो इसी प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है। अब हम डाल देंगे बेसन। तो ये मैंने लिया है सवा सौ ग्राम बेसन और पैंतीस ग्राम सूजी। टोटल 160 ग्राम जितना हमने घी लिया था उसे डबल हमें सूजी और बेसन डालना है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा और ये जो लिक्विड गीला है तो इसके अंदर आप थोड़ा सा और बेसन हल्का सा डाल, बैटर सही से बन रहा है तो आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अंदर मैंने डाल दिया इलायची पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडे के हम इस कुकीज़ को बना रहे हैं, नान खटाई बिस्किट्स को बना रहे हैं।
सूजी डालने से इसका जो दाना दाना खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी आप देख सकते हो जो हमारा बैटर है वो अच्छे से संध गया और ये बंधने भी लगा है। बैटर की कंसिस्टेंसी बढ़िया एकदम से परफेक्ट है और अब ये हाथों में लेने के बाद बनता है अच्छी तरह से, तो इसका मतलब है कि अब सही है। तो आप इस तरह से नान खटाई कुकीज़ बना सकते हैं। तो इस तरह से आप गोल गोल कुकीज़ को बनाएं, हाथों पे इसको थोड़ा प्रेस दें, फिर गोल गोल करें और फिर इसके बीच में कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं या फिर आप नॉर्मली ऐसे ही कुकीज़ भी बना सकते हैं। तो जैसे भी आपको अच्छी लगे वैसे बनाएं। तो देखिए कुकीज़ तैयार है। अब हम नान खटाई के बीच में इस तरह से एक पिस्ता लगा देंगे और फिर हम इनको अच्छे से बेक करेंगे। तो आप एक से दो पिस्ते के टुकड़े यहाँ पे लगा दें और फिर आप इनको प्लेट में रख दें। तो इस प्लेट को नॉर्मली ऐसे ही प्लेट पे मैंने रख दिया है। आप चाहे तो इसको थोड़ा सा चिकना कर सकते हो, वरना ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ गैस पे तवा टिका दिया है। तवे को थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं और तब तक कुकीज़ भी तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो नान खटाई बिस्किट्स बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इन्हें बेक होने के लिए रख देते हैं तवे पे। तवा भी गर्म हो चुका है, पाँच मिनट तक प्री हीट कर लिया था। इसको कवर कर देते हैं और लगभग दस मिनट तक पकाएंगे। दस मिनट दस मिनट के बाद आप चेक करते हैं तो कुकीज़ एकदम से बन करके तैयार है। मैंने इसको पहले तीन मिनट तक हाई गैस पे रखा, फिर गैस का फ्लेम मीडियम करके इसको पका लिया और ये अच्छे से बेक होकर के तैयार हो गए हैं। तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि देखिए दोनों साइड से कितने अच्छे बेक हुए हैं, बहुत ही अच्छे फूल करके एकदम से और बेक अच्छे हुए हैं। तो ये देखिए आप इस तरफ से कितने बढ़िया बेक हुए हैं। तो आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को thank you.